नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी। मैं आपका दोस्त पवन मोरल आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार SSC Adda247 YouTube channel पर। उम्मीद करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे हैं, शानदार होंगे, फर्स्ट क्लास होंगे और तैयारी आपकी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। दोस्तों आ गया हूं मैं, आप सभी आ जाइएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, देन चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बहुत ही शानदार रूप में आज हम चलेंगे। मार्कर नहीं है सर, बहुत ही शानदार रूप में चलेंगे। आज हम एक रिवीजन क्लास होगी जिसमें कई बच्चों से बच्चों के क्वेश्चन भी आ रहे थे कि सर एक बार ओलंपिक के क्वेश्चन और एक बार आपके जनगणना के क्वेश्चन करा दो। तो ठीक है, आप लोगों को परेशान नहीं होना है। जनगणना से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आपके पेपर में पूछे जा सकते हैं हम उनको एक ही क्लास में समाप्त करने की कोशिश करेंगे। शिवानी, हरि और रुचि, विनोद, सतपाल, श्रद्धा, शिवम, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने परिवार पर। फटाफट जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना साथियों। चलें तो पहले आज मैं 20 सवाल कराऊंगा स्पोर्ट के, 20 सवाल कराऊंगा जनगणना के और 20 सवाल कराऊंगा ओलंपिक के। ये आज का टॉपिक रहने वाला है। फिर से बता दूं, एक सेशन बुक पर भी कर दीजिए हितेश, मैं बुक पर कर चुका हूं एक टॉपिक, एक टॉपिक नहीं बुक पे मैं 3 टॉपिक कर चुका हूं। तो आज सबसे पहले स्पोर्ट पर, इसके बाद बच्चों ओलंपिक पर, ओलंपिक के बाद जनगणना पर। आप लोगों ने जो कहा था मैं वो पूरा कर देता हूं। ठीक है, थैंक यू सर जी। चलिए तो बच्चों पहला क्वेश्चन मैं यहाँ लेकर आ रहा हूँ, कनाडा का राष्ट्रीय खेल क्या है? जल्दी चलो बच्चों, आपको बताना है मेरे प्यारे साथियों, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है आपके पेपर में। देखो यहाँ से सवाल आ रहे हैं आपके पेपर में, कहाँ से सवाल आ रहे हैं बच्चों? एक सेकंड रुको यार, एक सेकंड रुको। आपके पेपर में सवाल आ रहे हैं बेटा कहाँ से? आपके पेपर में सवाल आ रहे हैं आपके जनगणना से। कहाँ से? जनगणना से। ओलंपिक से क्वेश्चन आ रहे हैं। और बच्चों कौन क्या है, कौन क्या है, इससे सवाल आ रहे हैं और खेल से ज्यादा सवाल आ रहे हैं। तो इन चारों टॉपिक को आज कवर करने की कोशिश करेंगे। ध्यान रखना मैं थोड़ा तेज चलूंगा। तो कनाडा का जो है बेटा वो है आपका आ, भारत का हॉकी। ये तीसरा सवाल कैसे आ गया भाई, हम तो पहले सवाल पे चल रहे थे। अच्छा कनाडा, तो कनाडा का तो बेटा आपका आइस हॉकी है। चलो अब आ जाओ तीसरे पर, अब आ जाओ, ये भारत का हॉकी हो गया। चलें इसके बाद देखो भैया कौन सा खेल है, जापान का राष्ट्रीय खेल कौन सा? थोड़ा तेज चलो। अगर मैं जापान की बात करूं तो भैया mts मेरे लगभग 45 प्लस सही है, सिलेक्शन पक्का, फिजिकल की तैयारी करो अगर हवलदार में जाना है। भैया ये हो गया जूडो। अगला देखिए स्कॉटलैंड का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो ये है बेटा आपका रग्बी फुटबॉल। ध्यान रखना इसमें पूछी जा रही है खिलाड़ियों की संख्या, इन सवालों में आ रही है खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है। ये देखो मैं खिलाड़ियों की संख्या के 10 सवाल लाया हूं और तुम्हें पहले भी ये सवाल करवा चुका हूं। जरा बताओ मेरे प्यारे साथियों, बताओ मेरे प्यारे बच्चों, खो खो में कितने खिलाड़ी होते हैं? खो खो की टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? जल्दी चलो, खो खो की टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं?
एक बार तुम अपने टेलीग्राम पे शेयर कर दो, एक बार हम करते हैं, वीडियो लाइक कर दो, सभी बच्चे आ जाएंगे जो अभी तक नहीं जुड़े हैं। आ जाओ बच्चों। <clears throat> तो बच्चों सवाल है खो खो में कितने खिलाड़ी होते हैं? सर जी नौ खिलाड़ी होते हैं। अगला देखिए, वाटर पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं? वाटर पोलो में, तो वाटर पोलो में बेटा आपके सात खिलाड़ी होते हैं। अगला, एक पोलो की टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? वाटर पोलो अलग है और पोलो अलग होता है, पोलो अलग होता है, वाटर पोलो अलग होता है बेटा। इसमें होते हैं मात्र आपके चार खिलाड़ी। और पोलो खेलते हुए किसकी मृत्यु हुई थी? पोलो खेलते हुए किसकी मृत्यु हुई थी? पोलो खेलते हुए किसकी मृत्यु हुई थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक की हुई थी। अगला देखो, बेसबॉल के प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? बेसबॉल में सर जी बेसबॉल की अगर बात करो तो नौ खिलाड़ी होते हैं। अगला देखिए, वॉलीबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? वॉलीबॉल के एक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं बच्चों? तो अगर मैं वॉलीबॉल की बात करूं तो ये होते हैं छह खिलाड़ी। अगला देखो, बास्केटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? जो बास्केटबॉल होती है उसमें कितने खिलाड़ी होते हैं? गुरुजी बास्केटबॉल बता दो, तो ये होते हैं बेटा पांच खिलाड़ी। अगला देखिए, कितने खिलाड़ी एक टीम में क्रम से खो खो, कबड्डी और वॉलीबॉल कितने खिलाड़ी होते हैं? जरा इसका आंसर दो। खो खो, कबड्डी और वॉलीबॉल, खो खो, कबड्डी और वॉलीबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? खो खो, कबड्डी और वॉलीबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं बच्चों? बोलो भैया कितने खिलाड़ी होते हैं? तो साथ ही देखो, अभी मैंने आपको बताया था खो खो में होता है नौ, अब नौ से यही आंसर शुरू है, बस बात खत्म होगी, ऐसे ढूंढ लिया करो। अगला देखो, अगला सवाल कहता है वॉलीबॉल, बास्केटबॉल और बेसबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? बताओ भैया, तीन तीन सवाल एक साथ पूछ रहा हूं आपसे। वॉलीबॉल, बास्केटबॉल और बेसबॉल कितने खिलाड़ी होते हैं भैया? ये होते हैं छह, पांच, नौ। अगला देखो, कबड्डी में कितने खिलाड़ी होते हैं एक पक्ष में? आठ को। संध्या आपका पेपर अच्छा जाएगा, परेशान मत हो, आपका पेपर अच्छा होगा, भगवान भोलेनाथ सब अच्छा करेंगे, आपने बहुत मेहनत की है। चलिए, मैंने आपसे पूछा कबड्डी में कितने खिलाड़ी होते हैं, तो कबड्डी में होते हैं सात। ये सवाल पेपर में पूछा जा चुका है mts में, ये सवाल आ चुका है mts में, इसलिए तुमसे पूछा है। अगला सवाल देखो, किस समूह में सात खिलाड़ी होते हैं? वह कौन सा समूह है जिसमें सिर्फ सात खिलाड़ी होते हैं बच्चों? आपको बता रहा हूं पूरी Static GK, मतलब mts की पूरी Static GK, mts की पूरी जीके मेरी पढ़ाई हुई आ रही है बच्चों, पूरी Static GK, पूरी Static GK मेरी पढ़ाई हुई आ रही है, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं है। तो दोस्तों ये हो जाएगा आपका क्या, पोलो, वाटर पोलो और कबड्डी, वाटर पोलो और कबड्डी। अगला देखिए, निम्नलिखित में से ग्यारह खिलाड़ी किस खेल में नहीं होते? जनगणना के क्वेश्चन ला रहा हूं बेटा, परेशान मत हो, अभी करवाऊंगा तीस क्वेश्चन जनगणना के।
आपको बताना ग्यारह खिलाड़ी किसमें नहीं होते। तो देखो भैया, क्रिकेट में ग्यारह होते हैं, हॉकी में ग्यारह होते हैं, फुटबॉल में ग्यारह होते हैं, या नौ होते हैं। ये रहा आंसर। अगला देखो, अगला सवाल, किस ग्रुप में खेलों के प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ी बराबर होते हैं, संख्या बराबर होती है, ये बताओ बच्चों। तो बराबर होती है किस खेल में होती है? पोलो, वाटर पोलो, ये चार होते हैं, ये नहीं होते, सात होते हैं। ये बताओ भैया। तो दोस्तों ये होते हैं आपके बॉल, बेसबॉल और खो खो, नो नो नो, तो दोनों में कितने होते हैं? नौ नौ होते हैं। अगला देखिए, किस ग्रुप में सात खिलाड़ी होते हैं? किस ग्रुप में सात खिलाड़ी होते हैं? नेटबॉल और खो खो, खो खो में तो नौ होते हैं, ये तो होगा ही नहीं। तो भैया आंसर हो जाएगा आपका कबड्डी और नेटबॉल। अगला देखिए, किस ग्रुप के प्रत्येक पक्ष में सबसे ज्यादा खिलाड़ी होते हैं? इसको और बता दो, लास्ट है ये। फिर जनगणना शुरू कर रहा हूं भैया, जनगणना, फिर मैं जनगणना शुरू कर रहा हूं इसके बाद में। तो बच्चों ये हो जाएगा आपका रग्बी फुटबॉल, जिसमें कुल मिलाकर पंद्रह खिलाड़ी होते हैं। क्या होते हैं? पंद्रह खिलाड़ी। अगला देखो, निम्नलिखित में से किस देश में, सॉरी किस खेल में टीम में महिला और पुरुष दोनों खिलाड़ी होते हैं? महिला भी और पुरुष भी दोनों खिलाड़ी होते हैं। ये हो जाएगा बेटा आपका कार्बोल। अगला देखिए, ये लास्ट सवाल आपको बताना है, रग्बी फुटबॉल में कितने खिलाड़ी, पहले बता चुका हूँ पंद्रह। ये रहा तुम्हारा क्या आज का होमवर्क, ये रहा बच्चों आज का तुम्हारा होमवर्क। लेकिन अब जरा एक मिनट ध्यान देना, अब मैं जनगणना के सवाल ला रहा हूँ। जिन बच्चों को आठ का पेपर है, दस का पेपर है, जरूर पढ़कर जाना बेटा। इस वाले सेशन को जो मैं अब कराने वाला हूँ, इसे जरूर पढ़कर जाना जनगणना के को। ये जो जनगणना का मैं टॉपिक आपको करा रहा हूँ, इसे जरूर पढ़कर जाना बच्चों। देखो पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, बताइए अगर मैं बात करूं दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा, जहां लगभग इक्कीस करोड़ लोग रहते हैं? बताओ, जहां करीब इक्कीस करोड़ लोग रहते हैं वह कौन सा देश है, ये आपको बताना है। उम्मीद कर रहा हूं कि आप मेरी इस बात को समझेंगे और आपको कुछ अच्छा आज मिलने वाला है। बताइए बच्चों, तो इसका जवाब क्या आएगा साथियों? इसका जवाब आ जाएगा अपना उत्तर प्रदेश। क्या आ जाएगा? उत्तर प्रदेश। ये जनसंख्या अब इस समय बढ़ चुकी है, हो सकता है ये तेईस करोड़ हो गई हो, चौबीस करोड़ हो गई हो, वो मैं तब तक नहीं कह सकता बेटा जब तक आपकी अगली जनगणना ना हो जाए, ठीक है, ध्यान रखना। अगला सवाल देखो भैया, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। जनगणना आकलन रिपोर्ट प्रदर्शित करती है कि भारत विश्व में सबसे युवा देश है। वर्ष दो हज़ार बीस में भारतीयों की औसतन आयु कितनी थी? तो औसतन आयु का सवाल आपसे पूछ रहा, ध्यान रखना, लगभग उनतीस वर्ष थी। अगला देखो, दो हज़ार ग्यारह में देश के निम्नलिखित राज्यों में से साक्षरता दर सबसे कम किसमें थी? जिनका पेपर परसों पढ़ के जाना।
साक्षरता दर भारत में सबसे कम किसकी थी? तो भैया सबसे कम थी आपकी बिहार की। सबसे ज्यादा किसकी थी? सबसे ज्यादा बताना किस राज्य की थी भैया? सबसे ज्यादा लिटरेसी किस स्टेट की थी? सबसे ज्यादा लिटरेसी की अगर मैं बात करूं बच्चों तो ये ध्यान रखिएगा, ये थी आपकी किसकी? ये केरल की थी। किसकी थी बच्चों? केरल की थी। अगला सवाल, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में स्त्री और पुरुष साक्षरता में सबसे अधिक अंतराल था? मतलब स्त्री और अगर मैं बात करूं मेल फीमेल, इनकी साक्षरता में बहुत बड़ा अंतराल था बच्चों, वो था आपका राजस्थान। अगला देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? चलो भैया सत्यपाल, आप सचिन की तरह दिख रहे हो, पता नहीं यार कैसे दिख रहा हूं आपको, वो आपको पता होगा। लेकिन बच्चों मैं ये चाहता हूं कि आपको मैं हर तरीके का सवाल करा दूं, हर तरीके का सवाल, चाहे वो जनगणना हो या फिर खेल हो, कुछ भी हो। ये मत कह देना कि बाद में गुरुजी तुमने ये नहीं कराया था। तो बच्चों ये लगभग लगभग आपकी इकतीस परसेंट। अगला सवाल, भारत में पहली बार जनगणना किसके काल में हुई थी? भारत में पहली बार जो जनगणना हुई थी ये मैं आपको बता दूं, ये हुई थी अठारह सौ इकहत्तर में, सॉरी अठारह सौ बहत्तर में। अठारह सौ बहत्तर में हुई किसके समय में थी? तो भैया हुई थी लॉर्ड मेयो के काल में। अब देख लो रिपन, रिपन जो लिख रहे हैं ना वो गलत लिख रहे हैं, जो रिपन जवाब दे रहे हैं वो बिल्कुल जवाब गलत दे रहे हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बात को समझेंगे। पंद्रह मिनट का वेट कर लो सर, उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे से इस बात को समझ जाओगे, बहुत अच्छे से बच्चों, ठीक है ना। तो सिर्फ आपको क्या करना होगा, लॉर्ड मेयो इसका आंसर देना होगा। अगला सवाल देखिए भैया, अगला सवाल कहता है आजादी के बाद पहली बार जनगणना कब हुई? जो जवाब ना दे सके अपने घर चला जाना बच्चों, जो बच्चा इस सवाल का जवाब ना दे पाए सीधा अपने घर जाना, मेरी क्लास छोड़ देना। Static GK का एक भी सवाल बाहर नहीं है, एक भी Static GK का एक भी सवाल बाहर अगर हो तो मुझे बताओ, अगर एक भी सवाल बाहर आया हो तो बताओ भैया। 2000 की बात नहीं कर रहा, वो कह रहा आजादी के बाद। आजाद कब हुए? उन्नीस सौ सैंतालीस में। आजाद कब हुए बच्चों? उन्नीस सौ सैंतालीस में। संविधान कब लागू हुआ? उन्नीस सौ पचास में। उसके बाद पहली जनगणना हुई थी उन्नीस सौ इक्यावन में। आजादी के बाद इस बार सातवीं हुई थी दो हज़ार ग्यारह में, जो पहली हुई थी, ठीक है। अगला देखिए दो हज़ार ग्यारह में जो हुई थी। अगला सवाल, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना अनुसार भारत में शहरों में रहने वाले लोगों की संख्या कितनी है? अब यह संख्या बढ़ गई होगी, अब ये मत कहना कि गुरुजी गलत बता रहे हो, क्योंकि बच्चों अभी अभी कुछ दिन पहले एक आंकड़ा आया था कि भारत चाइना से ऊपर चला गया उनतीस लाख, भारत चाइना से ऊपर चला गया उनतीस लाख जनगणना के मामले में। अब आपको बताऊं मेरे प्यारे बच्चों, मैं तो दो हज़ार ग्यारह के आंकड़े कर लेके आया हूं, मेरे पास जो आंकड़े हैं वो दो हज़ार ग्यारह के हैं, और ऐसा लिख लीजिएगा सैंतीस करोड़ लोग जो कहाँ रह रहे हैं शहरों में। अगला, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना अनुसार केंद्र शासित प्रदेश लिंग अनुपात सबसे ज्यादा किस में था? लिंग अनुपात सबसे ज्यादा किस में था? तो वो था बेटा आपका पुदुचेरी में। अगला देखो, भारत में प्रभावित साक्षरता दर की गणना की जाती है।
की जाती है? बोलो भैया। तो दोस्तों ये ध्यान रखना ही की जाती है सात वर्ष से उम्र की आयु से अधिक। देखिए बच्चों अगला सवाल, 2011 की जनगणना किस राज्य का लिंग अनुपात सबसे ज्यादा है? लिंग अनुपात सबसे ज्यादा किस राज्य का है? दिख नहीं रहा, कौन बच्चा कह रहा दिख नहीं रहा? भाई सही तो दिख रहा है यार, मुझे तो सही दिख रहा है यार, पीडीएफ बिल्कुल सही है, अभी लगवा दूंगा थोड़ी देर पहले। आकाश कुमार बेटा हीरो मत बनो, लिमिट में रहो और सिर्फ पढ़ने पे ध्यान दो अपने, ठीक है ना। आप अभी एक स्टूडेंट हो, स्टूडेंट लाइफ में जियो और अपने माता पिता का और अपना सपना साकार करो। समझ में बताइए आपको? वरना तो बेटा यही तरीके के ढूंढते हुए टीचरों पे कमेंट्स करना और बच्चों पे कमेंट्स करना, यही रह जाओगे बस, ठीक है ना। चलो दोस्तों आंसर आ गया आपका क्या, केरल। अगला देखिए, अगला सवाल है किस राज्य में एसटी सबसे ज्यादा है? किस राज्य में एसटी सबसे ज्यादा है? बच्चों इसकी पीडीएफ तुम्हें दूंगा क्योंकि तुम्हारा पेपर है यार, इसलिए दूंगा पीडीएफ तुम्हें। आपका पेपर अगर परसों है तो बता दूं बच्चों एसटी सबसे ज्यादा कहाँ है? तो एसटी है बेटा आपके मध्य प्रदेश में। और भारत में वन सबसे ज्यादा कहाँ है? वन, तो वन भी आपके सबसे ज्यादा कहाँ पर है बच्चों? एमपी में। वन भी सबसे ज्यादा कहाँ है आपके? एमपी में। चलो भैया अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है भारत में जनसंख्या घनत्व कैसा है? भारत में जनसंख्या घनत्व कैसा है बच्चों? बढ़ रहा है, लगभग स्थिर है, कुछ कम हुआ है, पहले बढ़ा और उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद घटा है। अरे गुरुजी लगातार बढ़ता जा रहा है, कभी नहीं घटा, लगातार बढ़ता जा रहा है बच्चों, ये ध्यान रखना, ठीक है। अगला सवाल देखिए, चल बेटा आकाश अब तू जा यार, घर पहुंच दोस्त, ठीक है। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, वर्ष 2011 के अनुसार स्त्री साक्षरता दर की दृष्टि से केरल के बाद दूसरा राज्य कौन सा था? पहले नंबर पर अगर केरल रहा तो दूसरे नंबर पर कौन सा राज्य है? तो भैया दूसरे नंबर पर था आपका मिजोरम। अगला देखिए, अच्छा एक बात बताओ, अगर कोई टीचर आपसे ये कह रहा है कि बच्चों मेरा पढ़ाया हुआ पेपर में आ रहा है और वास्तव में वो खुद नहीं कह रहा, बच्चे आगे बोल रहे हैं बच्चों, तो वो कौन सी गलती कर रहा है? आप एक बात बताओ, आप एक बात बताओ, जब टीचर आकर ये बोल रहा भाई जो हमने कराया था वही पेपर में आ रहा है, हम क्यों बोल रहे हैं, बच्चे बोल रहे हैं इस बात को आकर, और एक आके कटाक्ष कर रहा बच्चों इस बात को, तो उस बच्चे को अब तुम ही बात कर लो जरा, मैं क्या बात करूंगा।
वरना तो मैं आज इस क्लास को लास्ट कर रहा हूं, आज के बाद ये क्लास नहीं होगी। I am very serious इस, ठीक है बच्चों। अगला सवाल देख लीजिएगा, लिंग अनुपात केंद्र शासित प्रदेश की बात कर रहा है, दमन और दीव। अगला देखो, भारत की जनसंख्या में ऋणात्मक वृद्धि किस दशक में दर्ज की गई थी? ये वो सवाल है, ये कम से कम पांच बार पेपर में आ चुका है, पांच बार आपके पेपर में आ चुका है बच्चों। भारत की जनसंख्या में ऋणात्मक वृद्धि, ऋणात्मक वृद्धि की जब बात कर रहा तो ये करेगा बेटा आपको 1911 से 21 के बीच में ऐसा हुआ था। अगला, सबसे कम लिंग अनुपात किस राज्य का है? <clears throat> सबसे कम लिंग अनुपात किस राज्य का है? तो बच्चों सबसे कम लिंग अनुपात की अगर मैं बात करूं तो ये आपके हरियाणा का है। हरियाणा कई जगह पीछे चल रहा है, लिंग अनुपात हो या फिर आपका वन हो, भारत में सबसे कम अगर वन है वो भी हरियाणा में है, सबसे ज्यादा आपके हैं तो मध्य प्रदेश में है। अगला देखिए, अपना हरियाणा 2011 के अंतिम जनगणना परिणाम के अनुसार भारत में जनसंख्या घनत्व कितना था? यह सवाल पेपर में आया भैया, जनसंख्या घनत्व कितना है? तो ये है बेटा आपका तीन सौ बयासी। अगला देखो, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का दूसरा सबसे अधिक आबादी वाला राज्य कौन सा है? भाई पहला अगर यूपी हो गया तो दूसरा कौन सा हो गया? अगर पहला आपका यूपी हो गया तो दूसरा हो गया बेटा आपका महाराष्ट्र, ठीक है। अगला सवाल देखिए, 2011 की गणना के अनुसार किस राज्य की आबादी सबसे ज्यादा है? भाई अगर आबादी की बात करूं तो पहले नंबर पर अपना उत्तर प्रदेश है, पहले नंबर पर क्या है अपना उत्तर प्रदेश है बच्चों, ये ध्यान रखिएगा। अगला, 2011 के अनुसार आ, किस राज्य की साक्षरता दर नीचे से दूसरी है? भाई पहले पे बिहार हो गया तो दूसरे पे क्या हो गया आपका, है नीचे से दूसरी है, नहीं ये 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 मिस्टेक है मामला। चलिए अगला सवाल देखो, जनसंख्या के आद, जनसंख्या के आधार पर, किस पर? जनसंख्या के आधार पर भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? जनसंख्या के आधार पर भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? हाँ टेम्पल भी करवाऊंगा, थोड़ा वेट कर लो। जनसंख्या के आधार पर सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो भैया जनसंख्या पे ये रहा, और अगर मैं आपसे पूछूं क्षेत्रफल पे सबसे छोटा कौन सा है? भाई क्षेत्रफल में सबसे छोटा राज्य कौन सा है? क्षेत्रफल में भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है बच्चों? क्षेत्रफल में भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो भैया क्षेत्रफल में सबसे छोटा है आपका गोवा, जो कि 1987 में 25वां राज्य बना। अगला देखो, अगला सवाल, उस राज्य का नाम बताइए जिसमें जनसंख्या घनत्व, जन घनत्व सबसे कम है।
उस राज्य का नाम बताइए जिसमें जनघनत्व सबसे कम है। तो भैया ये है आपका आंसर अरुणाचल प्रदेश। अगला देखो, 2011 की जनगणना के अनुसार देश में सबसे अधिक जन घनत्व को किसने दर्ज किया है, बताओ तो। तो दोस्तों ये किया है किसने, अपना दिल्ली ने। अगला देखिए, वर्ष 2000, एक सेकंड, राष्ट्रीय जनसंख्या नीति 2000 के अंतर्गत स्थिरता प्राप्त करने के लक्ष्य को 2045 से बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? सीएचएसएल का पेड बैच बेटा पांच बजे है शाम को, पांच बजे, पांच बजे, वो पंद्रह तारीख से स्टार्ट होगा, पंद्रह मई से, पंद्रह मई से स्टार्ट होगा, ठीक है। इसका जवाब दो भैया। तो साथियों इसका सही आंसर आ जाएगा सर 2070 कर दिया है। अगला देखो, अगला सवाल है 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर पर यह सवाल पूछा गया है। ये वो सवाल है जो आपके पेपर में दो बार मैं लिख रहा हूं, इसे very most important, very most important, यानी कि पूरे भारत की जनसंख्या में उत्तर प्रदेश का योगदान कितना है, ये आपको बताओ। बोलो दोस्तों, आपको बताना है कितना योगदान यूपी का है। तो यूपी का योगदान है 16.5, यूपी का योगदान है बच्चों 16.5, ध्यान रखना। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल 2011 की जनगणना से बिहार की अनुमानित आबादी कितनी थी? 8 करोड़, जैसे कि यूपी की हमारी उन्नीस करोड़ अट्ठानवे लाख सात हजार तीन सौ साठ थी। अब फिलहाल में तो बच्चों हो गई होगी करीब बाईस चौबीस करोड़ के आसपास, तो ये थी अपनी 10 करोड़। अगला देखिए, भारत की पहली बार जनगणना कब हुई थी? जो ना बता पाए सीधा घर जाए, जो ना बता पाए सीधा घर चला जाए भैया। ये तो नहीं कहोगे गुरुजी तुमने जनगणना नहीं कराई थी, ये लो जनगणना, जनगणना भी करते जाओ भैया, लास्ट क्लास है, जो तुम कहोगे वो करा दूंगा। तो दोस्तों ध्यान रखना, ये करी गई थी कब? अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के काल में, लॉर्ड मेयो के काल में। अठारह सौ इक्यासी लॉर्ड रिपन के काल में, किसके? रिपन के काल में। अगला 2011 की जनगणना भारत की जनसंख्या कितनी थी? भारत की जनसंख्या कितनी थी 2011 में? 2011 की जनसंख्या की अगर मैं बात करूं तो 2011 में थी बेटा 121 करोड़ के आसपास, लेकिन अब हम पहुंच गए 142 के आसपास, समझ रहे हो ना। हमने चाइना को भी पीछे छोड़ दिया है, हमने चाइना को 29 लाख पीछे छोड़ दिया है। अब चाइना हमसे 29 लाख कम है पॉपुलेशन में, कहां तक आएगा भैया चाइना? भारत में सबसे घनी आबादी वाला राज्य कौन सा है? भारत में सबसे घनी आबादी वाला, अब तो बता दूं आपको 142 से भी ज्यादा हो गई है बच्चों, अब तो 142 करोड़ से ज्यादा है करंट में, लेकिन ये नहीं पूछी जाएगी। पूछी जाएगी क्या? ये पूछी जाएगी जो 2011 में थी, क्यों हम तो 11 के आंकड़े हैं ना हमारे पास। अगला देखो, ये हो जाएगा बेटा आपका बिहार। अगला देखिए, ये जन जनगणना में इतने सवाल बस आपको करने हैं, आपको जनगणना में यही सवाल करने थे, इससे फालतू एक भी सवाल नहीं आएगा। जनगणना में इससे फालतू एक भी सवाल नहीं आएगा।
आ जाओ बच्चों, गिरीश चंद्र मुर्मू वर्तमान में किस पद पर हैं? गिरीश चंद्र मुर्मू वर्तमान समय में किस पद पर हैं, जरा बताओ। 142 करोड़ अट्ठाईस छियासी लाख हो गई है। ओके, ये बताओ मेरे प्यारे साथियों, वर्तमान समय में के आ, क्या आपके गिरीश चंद्र मुर्मू जी कौन हैं? अगर मैं गिरीश चंद्र मुर्मू की बात करूं तो ये प्यारे साथियों ध्यान रखना, इस समय हमारे कैग हैं, comptroller and auditor general of India, ये भारत में कैग हैं। कैग किस आर्टिकल में आते हैं? किस आर्टिकल में आते हैं बच्चों ये? जिसको आर्टिकल ना पता हो लिख लो, 148 से लेकर 151 तक, 148 से 151 तक। अगला देखिए, अगला सवाल, हाल ही में ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो दोस्तों ये बनी है आपकी पीटी उषा साहब। अगला देखिए, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग के वर्तमान आयोग के अध्यक्ष कौन है? राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के वर्तमान समय में अध्यक्ष कौन है? हंसराज गंगाराज अहीर। भारत के नए थल सेना के अध्यक्ष कौन बने हैं? थल सेना के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? टेम्पल करा दिए कई बार, टेम्पल कई बार करा दिए बच्चों। ये कौन है यार, पूछ रहा क्या पढ़ा रहे हो, ढक्कन से तो पूछ लूं। मैनी वर्ड पूछ रहे हैं क्या पढ़ा रहे हो। आपको क्या दिख रहा है बेटा सामने? ये Static GK क्लास चल रही है 20 मिनट की, टॉपिक नहीं चल रहा कोई, 3 टॉपिक करवा चुका हूं आज। भाई इस मैनी वर्ड से मिलो जरा, ये क्या कहना चाहता दोस्त। संध्या, पलक, रोहित, विनोद, जीतू, इससे मिलो भैया जरा मैनी वर्ड से। आज कोई मैराथन नहीं होगी बच्चों। तो दोस्तों आपको बता दूं ये बने हैं आपके मनोज पांडे जी। अगला देखिए, नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? नीति आयोग, पहले आपको ये बता दूं कि नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी। नीति आयोग की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 1 जनवरी 2015 को, 1 जनवरी 2015। इसके नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है आ, सुमन बरी जी को। अगला देखो बच्चों, राजीव कुमार भारत के कौन से मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं? राजीव कुमार जी भारत के कौन से नंबर के मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं? तो अगर मैं राजीव कुमार जी की बात करूं बोलो बच्चों। तो बच्चों ये बने हैं आपके कौन से नंबर के? 25वें नंबर के। अगला देखिए, माधवीपुरी बुच फरवरी 2022 में भारतीय संस्था की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। सवाल है प्यारे बच्चों, माधवीपुरी बुच फरवरी 2022 में भारतीय संस्था, किस भारतीय संस्था की बनी है अध्यक्ष? तो बच्चों वो बनी है सेबी की। इसकी फुल फॉर्म होती है security exchange board of India. Full form होती है security exchange board of India या भारतीय विनिमय प्रतिभूतियों का बोर्ड। ठीक है, अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है बेटा आपके सामने, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के वर्तमान समय में अध्यक्ष कौन है? तो भैया जी ये बने हैं आपके नितिन गुप्ता साहब। अगला देखो, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के महानिदेशक कौन नियुक्त किए गए हैं? जवाब दो। सवाल बड़ा प्यारा है, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के महानिदेशक कौन नियुक्त किए गए हैं? तो बच्चों ये नियुक्त किए गए हैं आपके डॉक्टर एस राजू जी। अगला देखो, आपको बताना है justice D Y Chandrachud supreme court में मुख्य न्यायाधीश बने, कौन से नंबर के बने? ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बताओ कौन से नंबर के बने हैं डी वाई चंद्रचूड़? अच्छा एक बात बताओ, कितने बच्चे चाहते हैं कि मैं सीएचएसएल के लिए Static GK का बैच लेकर आऊं, मतलब क्लास लेकर आऊं यूट्यूब पर, वही 20 मिनट वाली, कि सर शुरू करो प्लीज, कम से कम Static GK तो अच्छी हो जाए। कौन बच्चे चाहते हैं बच्चों? हिमांशु या राघव? बुक एंड ऑथर मैंने करा दिए बच्चों, दो बार करा दिए। इस वाली लाइन को आपसे पूछना चाहता हूं, कितने बच्चे चाहते हैं कि मैं आपको Static GK कराऊं 20 मिनट में, सीजीएल और सीएचएसएल दोनों को एक साथ? आप सब चाहते हैं? तो बच्चों उसका टाइम मैं यूट्यूब पर आपको बता दूंगा एक दो दिन में। वो क्लास आपकी चलेगी कब से? तो ये सुन लो, 15 तारीख से, 15 मई से वो क्लास आपकी स्टार्ट हो जाएगी। कब से स्टार्ट होगी? 15 मई से। और टाइम होगा आपका बता दिया जाएगा, जो भी आपका टाइम होगा। उम्मीद करता हूं कि आप सबको वो क्लास बहुत अच्छी लगेगी, ज़बरदस्त लगेगी, जिसकी शुरुआत मैं करने वाला हूं बहुत जल्दी में। तो बच्चों ये 50वें नंबर के बने हैं। कितने नंबर के बने हैं? 50वें नंबर के। अगला देखो, हाल ही में दिलीप टर्की किस संस्था के अध्यक्ष बने हैं? तो ये बने हैं बच्चों हॉकी इंडिया के। अगला देखो, बीसीसीआई के नए चेयरमैन कौन नियुक्त किए गए हैं? बीसीसीआई के नए चेयरमैन कौन नियुक्त किए गए हैं? तो भैया ये किए गए हैं आपके रोजर बिन्नी, पहले गांगुली जी हुआ करते थे। शक्तिकांत दास वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर हैं। आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? शक्तिकांत दास जो कि आरबीआई के गवर्नर हैं, आरबीआई की स्थापना कब हुई थी बच्चों?
गीता कुमारी, रोहित कुमार, अनोल, चलिए आपको बताना है आरबीआई की स्थापना कब हुई थी। तो बच्चों आरबीआई की स्थापना हुई थी 1935 में, और राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? राष्ट्रीयकरण हुआ था बच्चों उन्नीस सौ उनचास में। 1935 उन्नीस सौ उनचास, ये याद रखना, 1935 और उन्नीस सौ उनचास दोनों डेट याद रखना। 1935 में स्थापना हुई और उन्नीस सौ उनचास में क्या हुआ था बच्चों? उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रीयकरण हुआ था। बोलो बच्चों, तो अगला सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा बच्चों, भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू बनी है, उनका जन्म भारत के किस राज्य में हुआ था? भारत की जो पंद्रहवीं, इसके बाद मैं मंदिर कराऊंगा, थोड़े से ध्यान रखना, इसके बाद मंदिर कराऊंगा। मैंने सवाल पूछा है पंद्रहवीं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू बनी है, इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? तो भैया द्रौपदी मुर्मू जी का जन्म हुआ था आपका मयूरभंज, उड़ीसा। अगला देखिए, देश के चौदहवें उपराष्ट्रपति कौन बने हैं? हमारे देश के चौदहवें उपराष्ट्रपति कौन बने हैं? हमारे देश के चौदहवें राष्ट्रपति कौन बने हैं बच्चों? ये करंट अफेयर के टॉपिक है, सब कुछ कवर करा दूंगा। तो भैया चौदहवें राष्ट्रपति आपको पता है जगदीप धनखड़ जी बने। अगला देखिए, आपको बताना है सीबीएसई के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है सीबीएसई के? तो दोस्तों ये हो जाएंगे आपके निधि छिल्लर जी। पंकज कुमार वर्तमान समय में किस संस्था के महानिदेशक हैं? अगर मैं पंकज कुमार की बात कर रहा हूं तो ये किस संस्था के अध्यक्ष हैं, महानिदेशक हैं बच्चों? सीमा सुरक्षा बल। अगला देखिए, अक्टूबर 2022 में भारत के सोलहवें महान्यायवादी कौन बने हैं? बताओ जरा, सोलहवें महान्यायवादी कौन बने हैं? चलो ये सवाल आपका हो गया सर यहां तक का। अब आ जाओ बच्चों, मैं कुछ मंदिर कराना चाहता हूं। अब मैं कुछ आपको मंदिर कराना चाहता हूं जो कि बहुत बच्चों की डिमांड भी है कि सर मंदिर हमारे नहीं हुए थे, मंदिर रह गए थे। मंदिर भी कर लो भैया, मंदिर भी कर लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको हर तरीके का सवाल करा दूंगा, सारी चीज़ें आपकी कंप्लीट करा दूंगा, बस मुझे आपका सिलेक्शन चाहिए। फिर ये वो जो बुक है उन्हें कल करा दूंगा, परेशान मत हो। जो बुक और ऑथर का टॉपिक है उसे हम कल करा देंगे, घबरा क्यों रहे हो? कल मैराथन है बच्चों। कितने बच्चे चाहते हैं कि कल सुबह नौ बजे मैराथन कराई जाए? कितने बच्चे चाहते हैं कि कल नौ बजे मैराथन कराई जाए? बुक एंड ऑथर, मंदिर, मस्जिद, मेले, गुरुद्वारे, खेल, पूरा स्पोर्ट्स, सब कुछ वहां पे हो जाए, बुक के क्वेश्चन, सब कुछ हो जाए बच्चों। कितने बच्चे चाहते हैं कि कल नौ बजे मैराथन हो? तो नाइन ए एम लिख दो सभी बच्चे, एक बार कमेंट में नाइन ए एम लिख दो जो मैराथन चाहते हैं।
PDF download हो रही है, एक मिनट रुक जाओ बस जरा, थोड़ा नेट इशू है आज। सुबह नौ बजे सब तैयार हो, कमेंट्स आना चाहिए सबका नाइन ए एम। तुम्हारे लिए तीन घंटे में मेहनत करूंगा सुबह। चलो जब तक थोड़े से मंदिर देख लेते हैं, जब तक एक दो मिनट और बची है अभी। अगर मैं मंदिर की बात करूं बच्चों, पहला मंदिर कैलाश मंदिर कहां पर है भैया? अगर मैं बात करता हूं कि कैलाश मंदिर कहां पर है, कैलाश मंदिर कहां है, तो बच्चों कैलाश मंदिर की अगर मैं बात करूं, ये है आपके एलोरा महाराष्ट्र। अगला देखिए, माता वैष्णो देवी का मंदिर कहाँ है? आप जो कहोगे वो करा दूंगा, हर चीज लेकर आया हूं तुम्हारे लिए। माता वैष्णो देवी का मंदिर कहाँ है बच्चों? तो ये मंदिर है आपके कटरा, कटरा जम्मू कश्मीर, और इसी को माता रानी का मंदिर भी कहा जाता है, माता रानी का मंदिर भी कहा जाता है, समझ गए। अगला देखिए, रघुनाथ मंदिर कहाँ पर स्थित है? रघुनाथ मंदिर कहाँ स्थित है बच्चों? तो रघुनाथ मंदिर की अगर मैं बात करूं, ये है आपके कहां पर? जम्मू कश्मीर में। अगला देखिए, गोमतेश्वर मंदिर कहां पर स्थित है? गोमतेश्वर मंदिर कहां पर स्थित है बच्चों? तो गोमतेश्वर मंदिर की अगर बात करूं तो ये कर्नाटक में है। अगला देखो, स्वर्ण मंदिर हरमिंदर साहिब कहां पर स्थित है? स्वर्ण मंदिर हरमिंदर मंदिर जो है ये कहां पर स्थित है? तो ये हो जाएगा बच्चों आपका अमृतसर। अगला देखिए, अमरनाथ मंदिर कहां पर स्थित है? अमरनाथ मंदिर भी कह सकता है, अमरनाथ गुफा भी कह सकता है, आपसे परेशान मत होना। तो ये मंदिर कहां पर है बच्चों? तो ये भी आपका प्यारे साथियों जम्मू कश्मीर में है। अगला देखिए, अगला सवाल है बच्चों आपका, काशी विश्वनाथ मंदिर कहां पर है? काशी विश्वनाथ मंदिर कहां पर है? ये तुम्हारा आज का होमवर्क है, ये तुम्हारा आज का होमवर्क है बच्चों। कैसी लगी क्लास जरा बताओ। सुबह नौ बजे के लिए सब तैयार हो भाई? नौ सौ बच्चे पढ़ रहे हैं, नौ सौ के नौ सौ तो लाइक कर दो। सभी बच्चे एक बार चैनल सब्सक्राइब करो जरा, एक बार जितने पढ़ रहे हैं चैनल सब्सक्राइब कर लो। सभी बच्चे नौ बजे के लिए तैयार हो, कम से कम लाइक तो कर दिया करो वीडियो को यार, हद होती है, इंसानियत बिल्कुल भी नहीं है। अब देखो, आप में से कितने बच्चे हैं जो सी एच एस एल का फॉर्म भरेंगे, मुझे ये बता दो। आप में से कितने बच्चे हैं जो सी एच एस एल का फॉर्म भरेंगे ये बताओ कि गुरुजी मैं सी एच एस एल का फॉर्म भरूंगा। आज फिर बता रहा हूं तुम्हें, सी एच एस एल का बैच मात्र तुम्हें नौ सौ रुपये में दिलवा रहा हूं, और यही बैच तुम्हें नौ तारीख के बाद पंद्रह नौ मई को फॉर्म आ रहे हैं, यही बैच तुम्हें पंद्रह सौ का मिलेगा।
कितने मिलेगा? पंद्रह सौ का। आज इस बैच को मैं नौ सौ रुपये का दिलवा रहा हूँ। जो बच्चा जुड़ना चाहता वो लिखो वाई तीन सौ सड़सठ C H S L, Y तीन सौ सड़सठ सी एच एस एल। अभी जो मेरे साथ जुड़ना चाहता है मेरे बैच में, जिनको मेरा पढ़ाना अच्छा लगता है, आपको लगता है कि पवन आपको अच्छा पढ़ा पाता है, समझा पाता है, तो आज मेरे कहने से मेरे बैच में जुड़ जाओ। बैच कैसे मिलेगा ये देख लो भाई। क्लास खत्म हो चुकी है, जिसको बिजनेस लग रहा है वो घर चले जाओ, मैं समझाऊंगा बच्चों को। देखिए आपको क्या करना है, गूगल पर जाना है सिंपल। आपको सीधा गूगल पर जाना है। जाने के बाद आपको लिखना है अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन। आप लिखेंगे यहाँ पे अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन। आप जैसे ही अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन लिखते हैं बच्चों, लिखने के तुरंत बाद में होता क्या, हमारी वेबसाइट ओपन हो जाती है। शायद कुछ नेट इशू है मुझे लगता है। देखो ये एक ऐसी भर्ती है जहाँ ना मेडिकल है ना फिजिकल है, सीधा पेपर है और उसके बाद बच्चों तुरंत तो आपका सिलेक्शन है। आपको जाना कहाँ पर है, हमारी वेबसाइट ओपन करनी है। और बेटा अभी कुछ नेट इशू हो गया है तो आपको कुछ नहीं करना मेरे प्यारे साथियों, सीधा बस आपको ऐप डाउनलोड करना है। उसके बाद में सी एच एस एल का बैच, एकलव्य बैच आपको मिल रहा है मेरे प्यारे साथियों, कितने रुपए का। तो थैंक यू साथियों, नमस्कार, खुश रहिए, मस्त रहिए। आपको बता दूं आपकी जो PDF है आपको मिल जाएगी, लेकिन कल सुबह नौ बजे मैराथन क्लास में जरूर जुड़ना। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद बच्चों।